आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, question है अमीनो NH2, मतलब अमीनो जो ग्रुप है NH2 is susceptible to oxidation by HNO3, therefore nitration is done by in the presence of. So जो अमीनो ग्रुप होता है वो आपका ससेप्टेबल होता है ऑक्सीडेशन के लिए जब HNO3 से हम लोग रिएक्शन कराते हैं, तो इसलिए जो nitration कराया जाए वो किसके प्रेजेंस में कराया जाए। तो अगर हम एनिलीन ले लेते हैं, सो एनिलीन जो है वो आपका बेंजीन के ऊपर NH2 group, अगर इसकी reaction nitrating reagent concentrated HNO3 और H2SO4 के प्रेजेंस में अगर हम रिएक्शन कराते हैं तो ये जो है आपका थोड़ा बहुत जो प्रोडक्ट होता है वो आपका पैरा भी देता है और मेटा भी दे रहा है, ठीक है। और कुछ आपका यहाँ ये हो गया NH2 और इधर NO2 और कुछ अमाउंट में आपका ऑर्थो भी दे रहा है। सो, ये जो अमाउंट होता है ये आपका सफिशिएंट अमाउंट है। सो, आपका ऑर्थो वाला भी मैंने ये बता दिया, ये मेटा है और ये पैरा है। सो पैरा वाला जो प्रोडक्ट है वो 51% है, ये 47% है और ये 2% है। ये सिर्फ मैंने डाटा इसलिए लिख दिया, कोई ज़रूरी नहीं है। तो मैंने बस इतना समझ लो कि सफिशिएंट अमाउंट में आपका nitration मतलब कराने से मेटा वाला प्रोडक्ट भी आपका दे रहा है। तो इसलिए इस जो आपका NH2 group है इस वजह इसको हम लोग सबसे पहले प्रोटेक्ट करते हैं। सो प्रोटेक्ट करने के लिए हम लोग एस्टिल क्लोराइड या एस्टिक एनहाइड्राइड के प्रेजेंस में इसका प्रोटेक्शन कराते हैं। तो NH2 group जो है वो प्रोटेक्ट किया जाता है और आपका एस्टिक एनहाइड्राइड या एस्टिल क्लोराइड। सो हम यहाँ पर हमारे पास ऑप्शन में एस्टिल क्लोराइड है, सो इससे रिएक्शन करा के इस जो आपका NH2 group है उसको प्रोटेक्ट किया गया। सो यहाँ से ये प्रोटेक्ट हो जाएगा और ये बन जाएगा बेंजीन के ऊपर NHCO CH3, ठीक है। सो ये आपका आ, ये बन जाएगा, ठीक है। सो इस वजह से ये जो है आपका ग्रुप प्रोटेक्ट हो गया। अब इसके ऊपर आप नाइट्रेटिंग रिएजेंट डाल सकते हैं और आपका प्रोडक्ट बन सकता है। इसलिए हमारा जो आपका सबसे पहले जो रिएक्शन करानी पड़ेगी वो आपको CH3CO या एस्टिक एनहाइड्राइड से करानी पड़ेगी। इसलिए जो ऑप्शन है वैसा ऑप्शन जो है वो आपका ऑप्शन नंबर सी में ही दिया गया। So C is the correct answer. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।